तो आज हम जानने वाले भारत के राश्टपती प्रेशिडेंट के बारे में कौन कब तक रहे हैं। पहले नमबर में हमारे आते हैं डॉक्टर राजिंदर परशाद जो 26 जनवरे 1950 को बने थे 13 मैं 1902 तक रहे हैं। यह हमारे सरप्रथम राश्टपती है जो हमारे देश का सम्मेधान जब लाग हुआ था तभी यह बने थे। फिर हमारे दूसरे नमबर में आते हैं डॉक्टर स्वरवपली राधा कृष्ण जो 13 मैं 1962 को बने था 13 मैं 1967 तक रहे हैं। फिर हमारे जाकिर हुसेन जो 13 मैं 1967 को बने था 3 मैं 1969 तक रहें। फिर हमारे चोथे में आते हैं वैरे इंगरी वैंकटागिरी 3 मैं 1969 को बने था 20 जुलाई 1969 को तक रहे थे फिर फारकुद्दिन अली अहमाद जो आपके 24 अगर्स 1974 को बने था एलेवन फेरवरी नाइटिन से लिएवयन तक रहे थे फिर हमारे आते हैं बी डी जाटी जो 11 फेरवरी 1977 को बने था और 20 जुलाई 1977 तक रहे थे 114 देश फिर के नीलम संजीव रेड़ी जो के 25 जुलाई 1977 को बने थे फिर यहां गेनी जेली सिंग जो 25 जुलाई 1982 को बने था और 25 जुलाई 1987 तक रहे थे फिर संक्रे दयाल सर्मा जो आपके 25 जुलाई 1992 को बने और 25 जुलाई 1997 तक रहे फिर के आर नारायाना जो आपके 25 जुलाई 1997 को बने थे और 2002 तक रहे फिर के एपी जे अब्दुलकलामीस को आप जानते हैं मिसालिमेन के नाम से जाना था 25 जुलाई 2002 को बने थे और फिर 25 जुलाई देवैसिंग पाटेल, जो 25 जूलाई 2007 को बने थे और 25 जूलाई 2012 को रहें, फिर हमारे आते नेक्स्ट परनव मוכरजी, जो 25 जूलाई 2012 को बने और 25 जूलाई 2017 तक रहें, फिर हमारे आते रामनात को बिन, jcape 7 जूलाई 2017 को बने 25 जूलाई 2022 तक रहे अब हम बात करने जा रहे हैं आखरी जो हमारे आखरी नहीं बोल सकते हैं जो अब हमारे अभी है दुरुपदी मुर्मू जी जो हमारे 25 जुले 2022 को बने और इन केम्बेंट मतलब अभी जो है अभी वरतमान में हमारे हैं द्रोपदी मुर्मु क्या है प्रसिडेंट रास्टपती हमने भारत के राश्टपती की सुची के बारे में आप लोग को बताया है आप लोग लिखने का टेम्ब अच्छा से लिए क्योंकि इनके डेट अब बर्थ भी लिखा है कितने साल या कितने दिन तक यह अपने पद मे रहें वो भी लिखा हुआ है और यह कब से कब तक रहें कितने बार बने हैं सारे कुछे डिटेल्स में वीडियो में हैं अप लोग क्यारफुली से